दोस्तों, बहुत सारे यूट्यूबर्स को youtube की तरफ से कल रात एक मेल आया है जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। तो जिन जिन लोगों को ये मेल आया है उनको अपने AdSense अकाउंट में जाकर के एक सेटिंग करनी है। तो आज की इस Video में मैं आपको यही बताऊंगा कि आपको AdSense अकाउंट में क्या सेटिंग करनी है। Video बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, इसलिए Video में एंड तक बने रहना। Video को स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आपने अभी तक हमारे Channel को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो प्लीज़ हमारे Channel को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अभी आपका क्वेश्चन हो इंस्टाग्राम आईडी पर आप पूछ सकते हैं। इंस्टाग्राम आईडी है Tyagi g tech channel. Video पसंद आती हो तो Video को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूले। तो दोस्तों चलिए चलते हैं अपने AdSense अकाउंट में और आपको बताते हैं कि आपको क्या सेटिंग करनी है। तो दोस्तों सबसे पहले आपको अपना AdSense अकाउंट ओपन कर लेना है। अगर आपको अपना AdSense अकाउंट ओपन करना नहीं आता तो इस Video के डिस्क्रिप्शन में मैं आपको अपनी दूसरी Video का लिंक दे दूंगा, वो Video देख करके आप अपना AdSense अकाउंट ओपन कर सकते हैं। उसके बाद आपको क्या करना है, लेफ्ट साइड पे सबसे ऊपर आपको तीन डॉट मिलेंगे, यहाँ पर इसको आपको क्लिक करना है और यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा पेमेंट का, पेमेंट को आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर दो ऑप्शन आएंगे, आपको ऊपर वाले ऑप्शन को पेमेंट इन्फो को क्लिक कर देना है। उसके बाद नया पेज ओपन होगा और आपको नीचे को स्क्रॉल करते हुए जाना है और जब आप सबसे नीचे आ जाओगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा मैनेज सेटिंग का, तो इस मैनेज सेटिंग को आपको क्लिक करना है। अब दोस्तों आपके सामने एक नया पेज ओपन हो जाएगा और इसको आपको नीचे को स्क्रॉल करना है और थोड़ा सा नीचे को स्क्रॉल जैसे आप करोगे तो यहाँ पर आपके सामने एक ऑप्शन आएगा यूनाइटेड स्टेट्स टैक्स इन्फो, ठीक है। तो इसके सामने एक पेंसिल का निशान बना हुआ है, यूनाइटेड स्टेट्स टैक्स इन्फो के सामने पेंसिल के निशान को आपको क्लिक करना है। जैसे आप पेंसिल के निशान को क्लिक करोगे तो यहाँ पर नीचे एक ऑप्शन आएगा ब्लू कलर में manage tax info, manage tax info पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों आपके सामने एक नया पेज ओपन हो जाएगा और इसको जब आप नीचे को स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पर एक ऑप्शन आएगा manage delivery preference, blue colour में मैनेज डिलीवरी प्रीफरेंस पर आपको क्लिक करना है। तो दोस्तों उसके बाद एक नया पेज आपके सामने ओपन हो-, होगा जो कुछ इस तरीके से दिखाई देगा। अब इस पे आपको क्या करना है, यहाँ पर गो पेपरलेस इसको आपको सेलेक्ट करना है, ठीक है। इसमें यहाँ पर दो ऑप्शन है, एक तो ऑप्शन है गेट डॉक्यूमेंट बाय पोस्ट, ये आपको सेलेक्ट नहीं करना, इस पे आपको ऊपर वाला सेलेक्ट करना है, ये वाला गो पेपरलेस रिकमेंड, इस पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको I accept the paperless delivery agreement, इस पे आपको टिक कर देना है। और फाइनली आपको क्या करना है, update डिलीवरी प्रेफरेंस, इस पर आपको जो ब्लू कलर में आ रहा है update डिलीवरी प्रेफरेंस, इस पे आपको क्लिक कर देना है। तो बस दोस्तों आपको यही सेटिंग करनी थी अपने AdSense अकाउंट में। ये यूएस टैक्स फॉर्म के बारे में था।
तो दोस्तों अगर आपको Video पसंद आई हो लाइक कर देना, शेयर कर देना, Channel को सब्सक्राइब कर देना। मिलता हूं मैं आपसे अगले Video में, तब तक के लिए बाय, Thanks for watching.